इसमें aim और aim के बीच equivalent निकालना है देखने वाली बात है कि यह point aim तो इसको भी aim कहेंगे यह भी aim होगा यह भी aim होगा potential के ख्याल से क्योंकि point तभी बदलना है जब potential बदलेगा तो चलो इसको भी aim कह दिये यह भी aim हो गया यह भी aim point हो गया यह M है तो यह भी मेरा point A ही होगा यह M होगा अब point देखिए अलग कौन होगा यह एक point अलग होगा जिसको कि हम लोग कह दिये A point point A और यह A है तो यह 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 नहीं होगा इसको कह दिये B point यह A है तो इसको भी A कह सकते हैं क्योंकि बीच में कोई तरह का डीवास नहीं आए अब चार तरह का पॉइंट हुआ तो चार तरह का पॉइंट हुआ एक हो गया M दूसरा N इन दोनों के बीच निकलना है एक A लिए एक B लिए अब देखो A और N के बीच यह N पॉइंट है M और N के बीच एक capacitor 4 माइक्रो फ्राड का तो M और N के बीच अभी रहने दो इसको नहीं लिखे B और N के बीच 4 माइक्रो फ्राड का B और N के बीच 4 माइक्रो फ्राड का जिसका यूज कर चुके हैं उसको टिक लगा दिए A और N के बीच A और N के बीच four micro fraud का A और N के बीच four micro fraud का इसका भी हो गया यह अब देखे तो B और A के बीच four micro fraud का मतलब A और B के बीच four micro fraud का इसका भी काम हो गया A म और B के बीच four micro fraud का इसका भी हो गया अब बच गया है एक एम और एन के बीच हम लोग यह कैपेसीटर है एने की सेल समझ जाना फोर माइक्रो फ्राड कर फोर माइक्रो फ्राड कर अब देखो देखो दिस बाइ दिस इक्वल टू दिस बाइ दिस तो यह बीच से हटेगा बीच से हटेगा तो फोर फोर का स्रीज टू और नीचे फोर फोर का स्रीज टू टू का पै पाचों के बदले, कैसे ये तो हट जाएगा, 4, 4 का स्रीज 2, नीचे से भी 4, 4 का स्रीज 2, 2, 2 का पैरलल 4, ये पाचों के बदले, लेकिन ये के, m और n के बीच एक और कैपरसीटर है, कितना का, 4, m- wave का, या point, m और n, एम और एन के बीच एक और कैपर सीटर हम लोगों को कितना लगाना है 4 मी वेप का 4 मी वेप का अब देख लो विद्यार थी ये 4 और 4 पैरलल में है तो C क्यूब हैलेंट कितना हो जाएगा 4 4 का पैरलल कितना हो जाएगा 8 मी वेप यही आंसर होना चाहिए